गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज का हमारा विषय है निबंध लेखन। वैसे तो आपने पिछली कक्षा में भी निबंध लिखे होंगे, लेकिन अब मैं आपको थोड़ा विस्तार से समझा रही हूँ। सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि निबंध क्या है। किसी भी विषय पर क्रमबद्ध रूप से अपने विचारों को लिखकर प्रकट करना ही निबंध लेखन कहलाता है। निबंध लिखते समय हमें निम्नलिखित बातों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए। सारी बातें एक निश्चित क्रम में लिखी जाएं। निबंध तय शब्द सीमा के अंतर्गत हो, उसकी भाषा सरल तथा उसमें अशुद्धियाँ न हों। छोटे छोटे वाक्यों में अपनी बात लिखें। वर्तनी तथा लेख का विशेष ध्यान दें। यदि चित्र हो तो उसकी हर बारीकियों पर ध्यान दें। निबंध के विषय। कोई भी ऐसा विषय है जिस पर सुंदर ढंग से विचार प्रकट किए जा सके, निबंध का विषय हो सकता है। बच्चों, अब मैं आपको बता रही हूँ कि निबंध के अंग। निबंध के तीन अंग होते हैं। नंबर एक प्रस्तावना, नंबर दो मुख्य भाग, नंबर तीन उपसंहार। सबसे पहले आता है प्रस्तावना। प्रस्तावना यह निबंध का आरंभ है। इसमें विषय का परिचय देते हुए उस जगह तक पहुंचना होता है जहां से हम गंभीरतापूर्वक विषय के भिन्न भिन्न पक्षों पर विचार करना आरंभ कर देते हैं। नंबर दो मुख्य भाग। प्रस्तावना के बाद हम निबंध के मुख्य भाग पर आते हैं, जहां हम विषय के सभी पहलुओं पर सोच समझ कर विचार करते हैं। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक विचारों को लिखें। नंबर तीन आता है उपसंहार। इसे बच्चों निष्कर्ष भी बोलते हैं। यह निबंध का अंतिम भाग होता है। इसमें हम अपने विषय की समाप्ति इस प्रकार करते हैं कि पढ़ने वाले के दिल में हमारी बातों का निष्कर्ष एक अमिट छाप छोड़ जाए।